A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं मास्टर डिग्री का जो यहाँ पे कोर्स है। अगर आप MLIS कर रहे हैं इग्नू से, चाहे आप किसी भी ईयर के हैं, आपने अगर MLIS कर रहे हैं इग्नू से, तो आप लोगों के जो पेपर कोड होता है MLIS के, उसके कुछ सर्टन जो पेपर कोड होता है उसके Seminar होते हैं और कुछ सर्टन पेपर कोड जो होता है उसके आपके प्रैक्टिकल्स होते हैं। तो ये कैसे होता है और किस किस में Seminar होता है, किस में Practical होता है। तो हालांकि ये मैंने मास्टर डिग्री का ये मतलब असाइनमेंट लिया हुआ है जिसमें फॉर जुलाई 2019 एंड जनवरी 2020 सेशन के लिए है, बट आप किसी भी सेशन के लिए हैं, जो Seminar And Practical के जो क्वेश्चन होते हैं ना वो सेम रहते हैं। तो इसीलिए आप चाहे कभी भी देख रहे हैं, ये ये जो वीडियो है आपको हमेशा ही मतलब सिमिलर लगेगा, सबके लिए क्वेश्चन सेम रहेगा, चाहे आप किसी भी असाइनमेंट को उठा के देख लें। असाइनमेंट के क्वेश्चन अलग होते हैं बट Seminar And Practical की जो चीज़ें होती है वो सेम रहती है, क्योंकि उसमें जो होता है ऑन the spot जो हमारे जो काउंसलर होते हैं, हमारे जो एग्जामिनर होते हैं, वो देते हैं हमें टॉपिक्स। तो चलिए मैं बताता हूँ कि किस तरीके से आपको वहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे या फिर कौन-कौन से में Practical एंड कौन से वाले में Seminar है। और कुछ लोगों के सेमिनार्स जो हैं वो हो रहे हैं और कुछ लोगों के आगे आने वाले दिनों में होंगे, तो टेंशन ना लें आप लोग, आसानी से आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा गया है तो Seminar भी आप लोगों का अच्छा ही होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से पेपर में आप लोगों को Seminar देखने को मिलता है और कौन से पेपर कोड में। तो पहला जो पेपर कोड होता है दो एम एल आई, जैसे कि M L I one zero one information communication and society, इसके अंदर आपका यहाँ पे देखिए क्या होगा, यहाँ पे Seminar होगा। तो Seminar की बात करें तो ये, आ, ये होता है हमारा पचास नंबर का, और वहाँ पे मतलब ओवरऑल जो है वो काउंटिंग जो अलग तरीके से वो लोग करते हैं, जिसमें देखिए यहाँ पे कवरेज किस चीज़ को किया जाता है, वन से सिक्सटीन जो यूनिट है उनमें से ही चीज़ें को लिया जाता है, टॉपिक्स अगर ले रहे हैं तो। अब मैं इसमें पढ़ के बता देता हूँ कि लिखा क्या है और आपको किस चीज़ को कैसे मतलब प्रिपेयर करना है। Like a student has to present a seminar as per the guideline provided in annexes one of the programme guide. Programme guide आपने देखा हो, मैंने उसके बारे में भी बताया है।
तो प्रोग्राम गाइड में एनेक्सिस जो वन है उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना है। The topic of the seminar will be decided by the counsellor. वो काउंसलर ही डिसाइड करते हैं वहाँ पे। जब आप जाओगे अपने स्टडी सेंटर पे जहाँ पे आप लोग का Seminar शेड्यूल किया गया है, वहाँ पे वो आपके काउंसलर होते हैं, वो आपको टॉपिक देते हैं कि आपका टॉपिक क्या रहेगा Seminar के लिए। Of the course based on the model topic suggested in the program code. Program code में जो भी टॉपिक सजेस्टेड है वहाँ से वो लोग लेके देते हैं। The performance of the student will be evaluated at the study centre. अब देखिए, कई सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन, जिन्होंने दे रखा होगा, वो यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं ताकि जो स्टूडेंट यहाँ पे जो देने वाले हैं उनको हेल्प हो सके कि किस तरीके के टॉपिक्स आपको मिले थे, किस तरीके से आपका मतलब हुआ था। एक तरह से आप एक्सप्लेनेशन टाइप का लिख दें तो बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो एक तो ये बात हुई। दूसरी बात यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो मतलब दे चुके होंगे बट उनका अलग तरीके से होगा। तो देखिए, जो भी ले जो यहाँ पे कंडक्ट करने का जो तरीका होता है ना, वो वेरीज करता है स्टडी सेंटर से, एक स्टडी सेंटर से दूसरे स्टडी सेंटर पे। तो ये मैटर ऑफ फैक्ट नहीं है कि आपका किस तरीके से हुआ था, क्योंकि ये वेरीज करता है। तो इसके ऊपर आपको ज़्यादा ड्वेलिंग नहीं करना है, because वो डिपेंड करता है कि आप कहाँ से मतलब ले मतलब कर रहे हो। बाकी जो चीज़ें रहती हैं वो सेम रहती हैं। जैसे कि इसमें मेंशन है कि आपके जितना भी यहाँ पे यूनिट्स है वहाँ से ही टॉपिक जो लेके आपका जो गाइड्स है वो आपको देगा और फिर आपको उसमें Seminar में आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा, या जो भी वो बोल रहा है उस तरीके से आपको वहाँ पे करना पड़ेगा। एक तो ये है जो कि Seminar से रिलेटेड है। अब जैसे M L I I one zero one है, इसमें जो होता है वो होता है यहाँ पे प्रैक्टिकल्स। तो जितने भी आ, हमारे M L I I one zero one से लेके वन ज़ीरो फोर तक हैं, इनमें सब में Practical ही होता है। तो Practical जैसे इसमें थोड़ा वेरी करता है, लाइक इसमें यूनिट नाइन उन्नीस है टोटल, तो एक से उन नाइनटीन यूनिट तक का यहाँ पे लिया जाता है, कवर किया जाता है। टोटल मार्क्स इसमें भी सेम रहता है। तो the broad area on which practical test are to be given are mention below. तो यहाँ पे कुछ मेंशन किया गया है टॉपिक जिस पे आपको यहाँ पे Practical या टेस्ट देना होगा। Counsellor will provide you detail about the practical work. वो आपको मतलब ज़्यादा डिटेल में आपको Practical वर्क देंगे। तो लाइक फॉर एग्जांपल वन जो क्वेश्चन रहेगा इसमें development of C A S products, content analysis service products जो है ये जो कि 25 नंबर का रहेगा। Acquisition with finding the names of e resource providing on different topics. तो आपको ई रिसोर्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्स जो है वो आपको डिफरेंट टॉपिक्स पे यहाँ पे फाइंड करना पड़ेगा एक्विजिशन से रिलेटेड। फिर आइडेंटिफाई करना होगा identification of the activities of library and information network and national and international जो लेवल होता है, मतलब कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जो कि यहाँ पे नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल पे होता है लाइब्रेरी या इंफॉर्मेशन सेंटर में, ये आपको यहाँ पे बताना होगा। ये वेरीज कर सकता है, ये डिपेंड करता है आपके काउंसलर पे। नोट में देखिए, the concern counsellor will provide the detail about the practical work. वो और ज़्यादा डिटेल में आपको बताएंगे, तो उसके लिए आप वेट करें। और जैसे कि मैंने बोला है, जिनका ऑलरेडी हो चुका है उनसे मेरा बहुत ही मतलब ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ करके आप अपने एक्सपीरियंसेस जो है वो शेयर ज़रूर करें अगर आप कर सकते हैं तो, because इसमें आपका कुछ नहीं जाएगा, बाकी स्टूडेंट जो है उनकी हेल्प हो जाएगी। तो आप लोग ज़रूर यहाँ पे शेयर करें। उसके अलावा आ, उसके अलावा है एम एल आई, इसके भी जो है Seminar होगा, तो Seminar में सेम रहेगा जैसे मैंने ऊपर बताया था। हाँ, प्रैक्टिकल्स में थोड़े वेरी कर रहे हैं, like M L I I one zero two है तो इसमें देखिए, इसमें अलग तरीके के और भी ऐड कर, करा गया है, like A C R two R का यहाँ पे लेंगे, जनरेट करना होगा catalogue data according A C R two R, फिर creation of database using C D S I I S, तो ये सारी चीज़ें और ऐड हो जाएगी। एक्स एम एल जो कोडिंग है and creation of web page, database searching, तो इसमें और भी चीज़ें यहाँ पे ऐड कर दी गई हैं। तो इस पे आपको ज़्यादा फोकस करना है जो आपके चार मेन सब्जेक्ट हैं। उसके अलावा जो है, हाँ, M L I I one zero three, इसमें आपका रहेगा, यहाँ पे भी आपका Practical वर्क है और इसमें जैसे एम एस डॉस यहाँ पे कमांड के ऊपर आपको करना है, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, टेलीकम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यूज्ड बाय जो नेटवर्किंग है, तो वेरीज कर रहा है यहाँ पे क्वेश्चन, तो इस पर आपको मतलब ध्यान देना है। तो ये सब Practical वर्क हैं, तो Practical वर्क में आपको Practical ही करके दिखाना पड़ेगा। लाइक यहाँ पे देखें 104 में क्या है, जैसे searching use searching using different जो सर्च ऑप्शन होता है database that have been created using WinSys. उसके अलावा selecting a new news alert service from internet and becoming its member, using the evaluating search engine and creating of email account and related जो एक्टिविटीज़ होती हैं such as sending, receiving mail, attending file etcetera. Like आपको एक ईमेल क्रिएट करना पड़ेगा, वहाँ पे आपको कैसे आप मेल सेंड करोगे, अगर आपको किसी वेंडर को मेल सेंड करना है या फिर आपको अगर कहीं से क्वेरीज आया है मेल के थ्रू और आपको उसको रिप्लाई करना है, तो इस तरीके के क्वेश्चन चीज़ें यहाँ पे कराया जाएगा। तो इस तरीके के आपको प्रैक्टिकल्स वहाँ पे देखने को मिलेगा और फिर Seminar देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है Seminar के ऊपर, उसको आप ज़रूर देखें, because उसमें मैंने क्वेश्चन बताए हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में वहाँ पे पूछे जाएंगे, तो उसको देख लें। उसको मैं इसी वीडियो के ऊपर जो आई बटन है यहाँ पे पिन कर दूँगा और लास्ट में एंड कार्ड में भी मैं डाल दूँगा ताकि आप उसको देख लें।
तो ये पूरा डिटेल था इसके रिगार्डिंग। आई होप आपको समझ में आया होगा। और किसी प्रकार का डाउट हो, अगर फर्दर आपको और कुछ पूछना हो तो इसी वीडियो को कमेंट बॉक्स में करें। हम नेक्स्ट जो वीडियो है वो ज़रूर लेके आएंगे जल्द। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।